Hey guys welcome back to the new video. तो यहाँ पर हम बात करेंगे इस वीडियो में O Dialer के बारे में। O Dialer जो कलर ओएस ने डेवलप किया है एंड ये Realme and Oppo इन दोनों भी डिवाइस में वर्क कर जाता है। तो इसका एक नया अपडेट यहाँ पर आ चुका है, बात करेंगे इस वीडियो में इस अपडेट के बारे में। यहाँ पर आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह किस तरीके से इनेबल करना है इसके बारे में हम देखेंगे। वीडियो को बस स्टार्ट से एंड तक देखना, अच्छे लगे तो आप उसको लाइक कर सकते हो, चैनल को आप यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हो। Without wasting any time let's get started. तो आपको कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर है ना O Dialer में ही देखने को मिल जाता है। प्रीवियसली अगर आप गूगल Dialer वगैरह यूज़ कर रहे हैं एंड इस टाइम अगर आप O Dialer यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड मेन चीज़ यहाँ पर कोई भी कॉलिंग का जो अनाउंसमेंट है ना कॉल रिकॉर्डिंग का वो नहीं है, तो ये सबसे मेन चीज़ है। अब यह है आपका कॉन्टैक्ट्स का मेन यूआई, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट्स वगैरह ऐड कर सकते हो, मैंने तो कोई नहीं ऐड की। नेक्स्ट यहाँ पर है कॉन्टैक्ट मैनेज का ऑप्शन, इस पर अगर आप टैप टैप करते हो तो यहाँ पर वो वाले ऑप्शन है जिनमें जिनको यूज़ करके आप कॉन्टैक्ट्स को इंपोर्ट कर सकते हो, एक्सपोर्ट्स वगैरह कर सकते हो। वेल, बाद में बात कर ले सेटिंग्स के बारे में। मेन सेटिंग्स ये जो है ना यही से आपको करना है कॉल रिकॉर्डिंग को इनेबल। अब स्पीड डायल्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे जो नॉर्मल आपको सभी डायलर्स में देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर हम बात कर ले कुछ एडिशनल सेटिंग्स के बारे में, कॉल के टाइम आप आपके डिवाइस का फ्लैश वगैरह फ्लैश कर सकते हो, ये वाले ऑप्शंस इजीली देखने को मिल जाते हैं। अब कॉल रिकॉर्डिंग में आप स्पेसिफिक नंबर का भी कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट्स में सिलेक्ट करो या फिर रिसेंट डायल में से सिलेक्ट कर लो। अब यहाँ पर मेन जो ऑप्शन है ना लास्ट वाला रिकॉर्ड ऑल कॉल्स वाला, इसको अगर आप इनेबल करते हो तो आपके सभी कॉल्स यहाँ पर रिकॉर्ड होने वाले ऑटोमेटिकली। तो ये फीचर काफ़ी मेन था। मैनुअल तो आप नॉर्मली कर ही सकते हो, बट ऑटोमेटिकली अगर आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर देते हो ना तो ऑटोमेटिकली आपके सभी कॉल्स यहाँ पर रिकॉर्ड होने वाले। अब आपको यहाँ पर कोई भी कॉल अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिलेगी, कॉल रिकॉर्डिंग की अनाउंसमेंट जो आपको गूगल Dialer में देखने को मिल जाती है। अब ये काफ़ी बेसिक डिफरेंस है इन दोनों डायलर्स में। वेल सो ये Dialer काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है एंड्रॉइड 12 पर, एंड्रॉइड 13 पर। अगर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हो तो इसके लिंक कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर दिए, जाके आप चेकआउट कर सकते हो। Realme एंड Oppo के डिवाइसेस में आप इस O Dialer को इंस्टॉल कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा और बाय बाय।